नमस्कार, आप देख रहे हैं H B N News. क्या घर घर मिलने वाला नीम कोरोना को काबू कर सकता है? आज इस खास पेशकश में हम जानेंगे कि आखिर क्यों कहा जा रहा है कि नीम कोरोना पर भारी पड़ सकता है और अब तक इस पर कहां तक काम पहुंचा है। चलिए जानते हैं। कोरोना को हराने के लिए अब आयुर्वेद भी प्रतिस्पर्धा में कूद पड़ा है। कोरोना को खत्म करने के लिए नीम के कैप्सूल पर परीक्षण किया जा रहा है। अगर सब कुछ ठीक रहा तो घर घर में मिलने वाला नीम कोरोना को खत्म करने के लिए रामबाण इलाज साबित हो सकता है। All India Institute of Ayurveda के साथ मिलकर आयुर्वेद कंपनी निसर्ग बायोटिक नीम के कैप्सूल पर शोध कर रही है। सात अगस्त से इन कैप्सूल पर शोध प्रक्रिया शुरू किया गया और अब बारह अगस्त से नीम के बने इस कैप्सूल का मानव परीक्षण भी शुरू हो चुका है। ये दोनों संस्थाएं कोरोना के मरीजों को नीम का कैप्सूल देंगी और ये देखा जाएगा कि इस कैप्सूल से मरीज को लड़ने में कितनी मदद मिल रही है। भारत सरकार के आयुष मंत्रालय और हरियाणा सरकार ने स्वीकृति मिलने के बाद इसका परीक्षण फरीदाबाद के ई एस I C अस्पताल में किया जा रहा है। इसके अलावा All India Institute of Ayurveda के निर्देशक डॉक्टर तनुजा निसारी इस शोध की प्रमुख परीक्षणकर्ता है। फरीदाबाद ई एस I C अस्पताल के डीन डॉक्टर असीम दास ने बताया कि उनके अस्पताल में जो स्वास्थ्य कर्मी कोरोना के मरीजों की देखभाल कर रहे हैं, उन पर भी इस दवा का परीक्षण किया जाएगा। इसमें उन लोगों को शामिल किया जाएगा जिन्हें कोरोना नहीं है। ऐसा करने से ये पता लगाना आसान हो जाएगा कि, कि कैप्सूल कोरोना मरीजों में कैसे काम कर रहा है और कितना सक्षम है। बता दें कि कोरोना वायरस शरीर की पेशी में चिपक कर अंदर घुसता है, जबकि प्रयोगशाला में किए गए शोध बताते हैं कि नीम वायरस के रेप्लिकेशन को रोकने का काम करते हैं, जिससे वायरस लोड कम हो जाता है। डॉक्टरों को उम्मीद है कि शरीर के अंदर भी ऐसा ही होगा। नीम कैप्सूल की परीक्षण कुल दो सौ पचास लोगों पर किया जाएगा और ये देखा जाएगा कि नीम की सहायता से कोरोना को खत्म करने या रोकने में कितनी मदद मिल रही है। मौजूदा समय में रजिस्ट्रेशन कराने वाले सत्तर लोगों के सभी ब्लड जांच और कोरोना जांच के बाद आधे मरीजों को नीम का कैप्सूल और आधे मरीजों को प्लासिबो कैप्सूल दिए गए हैं। Bureau report, H B N news. एकता का राज चलेगा, हिंदू मुस्लिम साथ चलेगा। मुश्किल इस राह में मुस्कान नहीं छोड़ूंगी, ऊंचाई की चाह में स्वाभिमान नहीं छोड़ूंगी। महुआ विधानसभा क्षेत्र के दोनों प्रखंड के अंतर्गत विभिन्न पंचायतों में पिछले तीन सालों से मेडिकल कैंप लगाकर लोगों की सेवा में तत्पर। कोरोना जैसे महामारी को आए हुए पांच महीने हो गए, जब शहर के सारे डॉक्टर और हॉस्पिटल बंद है, लेकिन इन्होंने इस संकट के घड़ी में भी लोगों की सेवा में लगे हुए हैं अपने अस्पताल के माध्यम से।
पिछले पाँच महीनों से कोरोना वायरस जैसे खतरनाक बीमारी से बचने के लिए लोगों के बीच साबुन, मास्क का वितरण और लोगों के बीच घूम घूम कर इस बीमारी के खिलाफ सजग रहने की सलाह दी। महुआ विधानसभा क्षेत्र में मेडिकल कैंप के दौरान फ्री दवा का वितरण। क्यों करे विचार, ठीक तो है नीतीश कुमार। डॉक्टर आसमा परवीन, प्रदेश महासचिव जदयू बिहार, प्रभावी विधायक प्रत्याशी महुआ विधानसभा एक सौ छब्बीस। संस्थान Misha clinic private limited, Johari Bazar, Hajipur, Vaishali.